Hello everyone, once again welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे एक ऐसा फ्लावर प्लांट जो अकेला हमारे गार्डन में आता है, लेकिन वो अपने सीजन में हज़ारों की संख्या में बेबी प्लांट तैयार करता है। तो ऐसे फ्लावर प्लांट को हर कोई अपने गार्डन में ऐड करना चाहेगा। तो आपके सामने ये जो फ्लावर प्लांट है फ्रेंड्स, इसे achimenes कहते हैं और जिसे मैजिक फ्लावर भी के नाम से जाना जाता है। achimenes ऐसा फ्लावर प्लांट है फ्रेंड्स, ये अपने सीजन में पत्तियों से ज़्यादा फ्लावरिंग करता है। कुछ इस तरीके से आपके सामने है। ये प्लांट बहुत ही ज़्यादा हार्डी होता है और एक बार गार्डन में इसे लाते हैं तो ये लाइफ टाइम के लिए हमारे गार्डन के सॉइल में ये बैठ जाता है। कभी भी हमारी सॉइल को ये छोड़ के नहीं जाता। वो कैसे मैं आगे वीडियो में आपके साथ शेयर करूँगी। तो इस प्लांट की केयर कैसी करनी चाहिए, कैसे सनलाइट में रखना चाहिए, और अगर आप नर्सरी से इस प्लांट को या ऑनलाइन परचेज़ करके ला रहे हैं तो उनके लिए सॉइल कैसी तैयार करनी चाहिए, वाटरिंग कैसी करनी चाहिए, सारी डिटेल मैं आज आपके साथ इस वीडियो में शेयर करूंगी। तो वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए बेल आइकन के साथ। तो केयर में सबसे पहले इस प्लांट की फ्लावर के बारे में हम शेयर करते हैं। इनके जो फ्लावर होते हैं फ्रेंड्स, कई रंगों में हमें नर्सरी में और ऑनलाइन में इनके जो बल्ब्स होते हैं वो मिल जाते हैं। जो मेरे पास कलर है ये डार्क बेबी पिंक कलर का है और इनमें ब्लू और पर्पल, रेड और मेहरून कलर में भी इनके शेड मिल जाते हैं। इस प्लांट में जो फ्लावरिंग आना शुरू हो जाता है वो अगस्त मीट से शुरू हो जाता है, लेकिन मेरे जो प्लांट में फ्लावरिंग आना शुरू हुआ है वो सितंबर फर्स्ट से ही, क्योंकि बारिश अगस्त में बहुत ज़्यादा होती थी, उसकी वजह से इनमें फ्लावरिंग नहीं हुआ है। और इनके फ्लावर जो खिले रहते हैं फ्रेंड्स, कम से कम वन वीक तक खिले रहते हैं। एक बार फ्लावर खिला तो वन वीक तक इनके फ्लावर ऐसे ही खिले रहेंगे जब तक ये झड़की ना गिर जाए या टूटे ना। और इतनी अधिक इनमें वन वीक में इनमें फ्लावरिंग हो गई है कि आप खुद देख सकते हैं, अनगिनत इनमें फ्लावरिंग हो रही है और हर ब्रांच में इनके बड्स लगे होंगे। कोई भी ऐसा टहनी नहीं होगी जिनमें इनके कलियां नहीं बनी होगी। इतनी अधिक मात्रा में ये फ्लावरिंग करता है। achimenes के जो फ्लावर होते हैं फ्रेंड्स, ये नीचे की तरफ लटके हुए रहते हैं, जैसे लुक वाइज देता है कि कोई घंटी लटकी हुई होगी। ये देखिए कुछ इस तरीके से नीचे की तरफ इनका मुंह होता है और काफ़ी सुंदर दिखता है ये देखने में। और इन्हें हम हैंगिंग बास्केट में भी लगा सकते हैं। अगर आप हैंगिंग बास्केट में इसे लगाएंगे तो देखने में काफ़ी सुंदर लगता है और मैंने लगा रखा है, आगे मैं आपको दिखाऊंगी। और ये देखिए फ्लावर खिलने से पहले इनके जो बड्स होते हैं कुछ इस तरीके से होते हैं।
और जब खिल जाते हैं तो बहुत ही प्यारे लगते हैं। इस प्लांट के जब फ्लावर सूख जाते हैं तो वहाँ से इनकी नई सूट्स निकल जाती हैं, वहाँ से ब्रांचेस निकल जाते हैं, फिर से नई फ्लावर आना शुरू हो जाता है। तो इसी तरीके से ये कंटिन्यू फ्लावरिंग करता रहता है और इसी वजह से ये बहुत ही जल्दी सा एक प्लांट से ढेरों सारे प्लांट और एक ही प्लांट में अनगिनत इनके ब्रांचेस तैयार हो जाते हैं। पॉट के बारे में शेयर करूँ फ्रेंड्स तो इस प्लांट को हम छोटे से बड़े पॉट में, किसी भी पॉट में हम लगा सकते हैं। और मैंने पंद्रह से बारह, दस, पाँच, छः इंच के पॉट में और पाँच इंच तक की पॉट में भी मैंने इस प्लांट को लगाया है। तो इनको जितना स्पेस मिलता है उतनी ही अधिक ये प्लांट बढ़ता है। ऐसा कि नहीं कि आप छोटे पॉट में इसे लगाएंगे तो ये प्लांट बिल्कुल भी नहीं बढ़ेगा। और इस पॉट में मैंने एक ही प्लांट मैंने लगाया था। जिन्होंने आ, इनकी रिपोर्टिंग वाली वीडियो देखी होगी उनको पता है, और अगर नहीं देखी है तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक सेंड कर दूंगी, तो आप देख सकते हैं। और ये देखिए हैंगिंग बास्केट में एक ही प्लांट मेरा ग्रो हुआ है, मैंने ग्रो नहीं किया है, ये स्ट्रिंग हब बनाने की मेरी हैंगिंग बास्केट है और इनमें फ्लावरिंग आना भी शुरू हो गया है। प्रोपोगेशन की बात करूँ तो फ्रेंड्स इस प्लांट को कटिंग से और बल्ब के थ्रू ग्रो करना बहुत ही इजी होता है। जैसे कि मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बोला है कि ये प्लांट आता अकेला है, लेकिन अपने सीजन में ये ढेरों सारे प्लांट तैयार कर देता है। वो कैसे? अगर आप इस प्लांट की कटिंग लगाएंगे तो उसके नीचे से ये इस टाइम बल्ब्स तैयार हो जाते हैं विंटर लास्ट तक। दूसरा, जब हम इनके बल्ब्स को परचेस करते हैं और जिस भी सॉइल में हम इसे ग्रो करते हैं तो इस टाइम इनके प्लांट ग्रो हो जाते हैं और नीचे बहुत सारे बल्ब्स तैयार रहते हैं। तो उस तरीके से भी ये प्लांट बहुत ही जल्दी मल्टीप्लाई होता है हमारे गार्डन में। तो उससे एक एग्जांपल मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये हैंगिंग बास्केट है, मैंने मई लास्ट में इसकी वीडियो मैंने आपके साथ शेयर किया था। इसमें एक ही प्लांट मैंने लगाया था, बेबी प्लांट, और इस टाइम आप अब देख सकते हैं इसमें कितने सारे प्लांट्स होंगे और इनके इतने सारे ब्रांचेस तैयार हो गए। तो ये लास्ट में, विंटर लास्ट में इनमें अनगिनत इनमें कम से कम बल्ब्स तैयार हो जाएंगे। और ये छोटा सा पॉट है, चार इंच का ये पॉट होगा और इसी में भी मैंने एक ही लगाया था, तो इनमें अनगिनत अभी इस टाइम प्लांट तैयार है। तो इस तरीके से ये बहुत ही जल्दी अपने प्लांट को मल्टीप्लाई करता है। और ये क्या होता है कि फ्रेंड्स, जिस सॉइल में हम इसे लगाते हैं, नेक्स्ट ईयर अगर वो सॉइल किसी भी सॉइल में हम मिक्स कर देते हैं तो ये मई लास्ट में या जुलाई फर्स्ट में उसी में से न्यू बेबी प्लांट ग्रो कर देता है, कुछ इस तरीके से। ये देखिए, इस टाइम तो फ्लावरिंग हो ही रहा है और इनमें बेबी प्लांट भी तैयार हो रहे हैं। ये हर रोज़ अपना एक बेबी प्लांट ज़रूर तैयार करता है और सॉइल में बिल्कुल भी स्पेस नहीं छोड़ता है ये, इस कदर ये प्लांट तैयार करता है। और इनमें अगर फ्लावरिंग भी ना हो ना फ्रेंड्स, तो इनके लीव्स की खूबसूरती आप देखिए, और बैक का जो कलर होता है वो काफ़ी सुंदर होता है। ये देखिए इनके बैक का कलर एकदम मेहरून शेड में होता है और काफ़ी सुंदर एक ऑर्नामेंटल प्लांट जैसा ये लुक देता है। बहुत ही सुंदर इनके फ्लावर तो सुंदर ही होते हैं और प्लांट भी काफ़ी सुंदर होता है देखने में। सनलाइट की बात शेयर करूँ तो ये प्लांट फुल सनलाइट में भी चलता है और अगर आपके बालकोनी में या खिड़की के सामने अगर मॉर्निंग की आधा घंटे या एक घंटे की सनलाइट आ रही है तो भी आप इस प्लांट को रख सकते हैं। बहुत अच्छा प्लांट है, कम धूप में भी बहुत अधिक फ्लावरिंग करता है। और ये जो जितने भी प्लांट्स मैंने रखे हैं ये मॉर्निंग की सनलाइट इनको मिलती है। और जो हैंगिंग बास्केट वाली वो प्लांट मैंने दिखाया था उसमें मॉर्निंग की आधा घंटे की सनलाइट मिलती है, उससे ज़्यादा नहीं। तो भी देखिए उनमें बहुत अच्छी फ्लावरिंग हो रही थी और इसमें तो अनगिनत फूल ही है। वाटरिंग की बात शेयर करूँ तो फ्रेंड्स इस प्लांट को थोड़ा सा पानी और नमी बहुत ज़्यादा पसंद है, तो कोशिश कीजिए कि आप इसमें रोज़ पानी दें। अगर बारिश हो रही है तो पानी देने की ज़रूरत नहीं है और बहुत ज़्यादा धूप है तो दिन में एक बार ज़रूर वाटरिंग कीजिए और ध्यान ज़रूर दीजिए कि ड्रेन आउट से पानी निकल जाए। और सॉइल की बात शेयर करूँ तो फ्रेंड्स इस प्लांट के लिए हमें वेल ड्रेन सॉइल तैयार करनी होती है। और जब मैंने इस प्लांट को रिपोर्ट किया था उसके ऊपर जो वीडियो बनाया उसमें मैंने शेयर किया है आपको कि इसके लिए कैसे हमें सॉइल तैयार करनी है, तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और आई बटन में इसी वीडियो को शेयर करूँगी कि कैसे इसके लिए सॉइल आप तैयार करें। और अगर आप नर्सरी से इस प्लांट को लेके आ रहे हैं तो उसी तरीके से आप सॉइल तैयार कर सकते हैं। रह गया फर्टिलाइज़र। फर्टिलाइज़र ये प्लांट बिल्कुल भी नहीं माँगता है। अगर आप कभी इस प्लांट को फर्टिलाइज़र नहीं देंगे तो भी ये भर भर के आपके फूल देगा, लेकिन इनको थोड़ी सी ग्रोथ के लिए एक बार ज़रूर फर्टिलाइज़र कीजिए अपने टाइम पे। जैसे अभी मानसून है, हमारे यहाँ बारिश हो रही है तो मैं इसमें फर्टिलाइज़र बिल्कुल भी नहीं कर रही हूँ। आफ्टर रेनी सीजन के बाद मैं इसमें फर्टिलाइज़र करूँगी, जो मैं देती हूँ उसी का लिक्विड फर्टिलाइज़र इसमें मैं डालूँगी, क्योंकि ये प्लांट इतना ज़्यादा घना सा रहता है कि इनके नीचे सॉइल बिल्कुल भी दिखाई नहीं देता है। तो इस प्लांट के लिए मैं लिक्विड फर्टिलाइज़र का यूज़ करती हूँ। और अगर आपके वहाँ बारिश नहीं हो रही है तो आप लिक्विड फर्टिलाइज़र का यूज़ कर सकते हैं। और आप अपने प्लांट के अकॉर्डिंग कीजिए कि आपका प्लांट कैसा घना सा है, तो उस अकॉर्डिंग अगर गुड़ाई के लिए स्पेस है तो गुड़ाई करके आप ड्राई वाली फर्टिलाइज़र का यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो लिक्विड फर्टिलाइज़र यूज़ कीजिए। इसके लिए आप बोन मील यूज़ कर सकते हैं, सूखा हुआ काव डंग है तो वो आप यूज़ कर सकते हैं। इसमें पत्तियों से ज़्यादा फूल देने वाले इस प्लांट को अपने घर में ज़रूर ऐड कीजिए। अगर आपके आसपास ये प्लांट है तो इनकी कटिंग आप आराम से लगा सकते हैं। कटिंग के ऊपर मैं वीडियो बाद में आपके साथ शेयर करूँगी। तो वीडियो कैसे लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। मेरे चैनल पे पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी, तब तक के लिए नमस्कार, bye, happy gardening, take care friends.